तो hello everyone, welcome to another video. आज मैं वीडियो में एक benchmark वीडियो बनाने वाला हूं और जो मेरे हाथ में है ये है GTX 750 Ti, मेरा सेकंड ग्राफिक कार्ड जो मैंने परचेज़ किया था। और मैं आज इसी पर वीडियो बनाने वाला हूँ, इसके benchmark के ऊपर क्या ये ग्राफिक कार्ड आपको 2022 में लेना चाहिए क्या, और ये ग्राफिक कार्ड कैसा परफॉर्म करता है कुछ पॉपुलर गेम्स में जो आजकल बहुत ज़्यादा चलते हैं आपके फेवरेट। और इस ग्राफिक कार्ड के मैं की स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो ये ग्राफिक कार्ड लॉन्च हुआ था 2014 में, मैक्सवेल आर्किटेक्चर पे ये बेस्ड है। और इसकी अगर स्पेक्स की बात करूँ तो ये 1100 मेगाहर्ट्ज़ का उसका क्लॉक है और 1220 तक ये जाता है बूस्ट होकर। और इसकी अगर इनपुट की बात करें तो आउटपुट की तो ये 2 DVI और 2 HDMI port से मिलते हैं। और आपको 6 पिन पावर डिलीवरी इसको चाहिए होता है टू रन, और 60 वाट इसकी TDP है। तो let's go देखते हैं हम गेम में कि ये कैसा परफॉर्म करता है, कितने FPS निकालता है हर गेम्स में। कुछ गेम्स मैंने benchmark किए और लास्ट में आपको मैं बताऊंगा Conclusion कि आपको लेना चाहिए या नहीं। तो let's go, फटाफट चलते हैं वीडियो में।
सो भाइयों, हम आ चुके हैं अपने डेस्कटॉप पे और जैसा कि देख सकते हो कि GeForce experience में हमारा सारा डेस्क शो हो रहा है, जो कि 750 Ti और ड्राइवर वर्जन जो हम यूज कर रहे हैं वो है लेटेस्ट 512.77 और इसको हमने पेयर किया है Ryzen 5 3600 के साथ, जो कि इस GPU के लिए ओवरकिल CPU है। और 16 GB RAM हम यूज कर रहे हैं। और राइट साइड में देख सकते हैं MSI after burner खुला हुआ है और इसी से हम अपने गेम्स की टेम्परेचर और फ्रेम रेट चेक करेंगे। और इस CPU का GPU का टेम्परेचर की बात की जाए तो 40 डिग्री पे हमारा GPU चल रहा है। तो let's go, चलते हैं गेम की तरफ। पहला गेम होने वाला है Valorant, क्योंकि ई स्पोर्ट्स टाइटल अभी सारे खेलते हैं, Valorant का क्रेज बढ़ा हुआ है। तो देखते हैं कि ये ग्राफिक कार्ड Valorant में कैसा परफॉर्म करता है। तो let's go, चल let's move into it. So guys, हम आ चुके हैं Valorant के अंदर और आप देख सकते हो, आपको ग्राफिक दिखा देता हूँ तो सब कुछ हाई पे हमने सेट कर रखा है, फुल मैक्स सेटिंग्स पे है। और ये गाइस मल्टी थ्रेडिंग रेंडरिंग हमें ऑन करना पड़ता है क्योंकि ये CPU के कोर्स को यूज करता है। तो let's go, हम चलते हैं गेम के अंदर और आप देख सकते हो तो FPS में काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, जो कि इंप्रेसिव 144 FPS तक आराम से आपको आ रहा है। और देख सकते हो 130, 110 और यहाँ पे शायद ओ my God लगता है एस होगा क्या। ओ हो गाइज, अरे हम जॉड यार, देखो गाइज देखते हैं एस, ओ मर गया मैं। तो FPS guys देख सकते हो 110, काफ़ी अच्छे इंप्रेसिव FPS हैं हाई सेटिंग्स पे भी, इतने पुराने कार्ड से गाइज बोलना मत, ये 2014 का कार्ड है और लिटरली इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और आप इसकी कोर्स भी देख सकते हो, टेम्परेचर देख सकते हो, बहुत अच्छे हैं। तो चलो इसको लो पे आप दिखाता हूँ, लो सेटिंग पे कैसे चलता है। सब कुछ लो करेंगे, बस मल्टी थ्रेडिंग रेंडरिंग को ऑन रहने देंगे क्योंकि वो CPU के थ्रेड्स को यूज़ करता है। तो let's go, आप देख सकते हो लो पे सीधा गाइज FPS हमारे बूस्ट होकर 213, 214 तक चले गए। तो अगर आपके पास 240 हर्ट्ज का मॉनिटर हो तो आप लो सेटिंग पे आराम से इसको एंजॉय कर सकते हो इस ग्राफिक कार्ड के साथ, जो कि मुझे मेरे लिए सबसे बहुत बेहतरीन है। और मेरी एम तो नेक्स्ट लेवल। तो गाइज यही था Valorant. चलते हैं हम नेक्स्ट गेम में, आपको नेक्स्ट में दिखाते हैं बाकी सब गेम में कैसा परफॉर्मेंस रहता है। सो गाइज हम आ चुके हैं सबके फेवरेट गेम में, जो कि है GTA 5। और देख सकते हैं हमारा अभी 62 FPS आ रहा है और एवरेज 64 जा रहा है। और आपको मैं गेम की सेटिंग दिखा देता हूँ, तो गेम की सेटिंग देख लो यार, we are literally playing it on high settings 1080p में सब कुछ ऑन है ऑलमोस्ट। और पॉपुलेशन वैरायटी कम कर रखा क्योंकि VRAM का यूसेज इसमें बहुत ज़्यादा हाई चल जाता है, जो कि अप्लाई नहीं हो पाता सेटिंग्स। और सारे सेटिंग हाई पे देख सकते हो, हाई हाई हाई।
तो हम लिटरली हम लोग हाई सेटिंग्स प्ले कर रहे हैं और FPS हमारी प्लेबल आ रहा है, 60 प्लस ही आ रहा है ऑल the time, ठीक है, मोस्ट ऑफ टाइम। तो 57, 59 एंड एवरेज हमारा 68 जा रहा है। तो ड्राइविंग अगर देखते हैं, ड्राइविंग में हमारा कितने फ्रेम ड्रॉप होते हैं। और एक चीज़ गाइस आप याद रखना, हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, अगर आप रिकॉर्डिंग ऑफ करोगे तो आपको समझ लो कि प्लस 10 FPS ही ऐड कर लो, ठीक है। तो आपको ऑलमोस्ट मिलेगा 75 to 80। तो देख सकते हो रिकॉर्डिंग करने के साथ साथ 64 FPS हमें आ रहे हैं। अभी ड्राइविंग भी कर रहा हूँ मैं और उस डैमेट मैंने ठोक दिया। Let's go, आगे बढ़ते हैं। ये कार भी बहुत स्लो है यार, मुझे कोई फास्ट कार मिल जाती मज़ा आता। तो चलते हैं यहाँ पे। और ये ट्रेन देख सकते हो गाइस, हमारे FPS जो है ना वो 60 कांस्टेंट रह रहा है। तो GPU में पूरा ट्राई कर रहा है 60 FPS निकालने का। तो गाइस 1080p पे ये गेम आज भी बहुत अच्छे से ये ग्राफिक कार्ड हैंडल कर लेता है यार। हैट्स ऑफ टू 750 यार, मतलब लिटरली बहुत अच्छा कार्ड है आज भी 22 में इन सब गेम्स के लिए, नॉर्मल गेम्स के लिए जो पहले आ चुके हैं। और देख सकते हो मतलब 59, 60, मतलब 60 पे एवरेज हमारा FPS चल ही रहा है गेम। और लो पे सेटिंग्स पे खेलोगे तो बहुत हाई FPS आएंगे, लिटरली आपको 80 प्लस आएंगे। और यहाँ पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा आ रहा है तो हमारे FPS drop किए हैं 57 और 58 में वापस, बट वापस अगेन 60 हमारा टच हो गया। तो GTA 5 यहीं तक था। चलते हैं नेक्स्ट गेम में। जो हमारा नेक्स्ट गेम होने वाला है वो थोड़ा सा हेवी गेम है और वो होने वाला, हम खेल रहे हैं Fortnite. और Fortnite में देख सकते हो गाइस हमारे कितने अच्छे FPS आ रहे हैं, सब कुछ ऊपर से रेंडर करने के बाद भी 88, 90 के अराउंड, जो कि मेरे हिसाब से बहुत प्लेबल है। और अगर आपको मैं सेटिंग्स दिखाऊँ तो लिटरली मैं इसे मीडियम सेटिंग पे खेल रहा हूँ, मीडियम और टेक्सचर हमारे हाई होंगे। जैसे देख सकते हो वीडियो हमारा मीडियम है, टेक्सचर हाई है और बाकी सब चीज़ लो है। 1080p resolution पे 100% 3D scaling और उसके बाद परफॉर्मेंस मोड पे खेल रहे हैं। जी हाँ, परफॉर्मेंस मोड पे तो बहुत अच्छा FPS आ रहा है, प्लेबल है, आराम से आप 80, 90 गेन कर सकते हो। और आपको मैं नीचे जंप करवा कर दिखा देता हूँ कितने FPS मिलते हैं। Let's go. और मैं सही बताऊँ इस गेम में मैं बहुत गंदा हूँ, बहुत ज़्यादा ख़राब। थोड़े से FPS drop देखने यहाँ पे मिले थे हमें 60 की तरह अराउंड, बट ठीक है फिर से इंक्रीज हो गया। एंड I guess काफ़ी ज़्यादा बंदे उतरे हैं स्लीपी साउंड में। I need a better spot. यहाँ पे बंदे हैं, damn it, god damn it, I need a safe place. Come on come on, यहाँ उतर जा भाई। इसमें एक उतरता बहुत स्लो है यार इस गेम में। इधर बंदे हैं, बंदे हैं, बंदे। Okay there is a gun. और मैं ऐसे बताऊँ मैं बहुत ख़राब हूँ इस गेम में, तो प्लीज़ <laughs> don't जज। ओ और मैंने एक को नॉक किया, गुड बिगनिंग। सामने बंदा है, let's go, चलते हैं वहाँ पे।
फाइट चारों तरफ फाइट ही फाइट हो रही है और हम खेल रहे हैं जीरो बिल्ड मोड है ये। तो गाइस FPS देख सकते हो हमें 140 के ऊपर मिल रहा है, अराउंड 90 149, ऑलमोस्ट मैं कहूँगा तो 100 FPS आपको आराम से प्लेबल है। आप 144 हर्ट्ज मॉनिटर में आराम से एंजॉय कर सकते हो इसको। ओके, थोड़ा सा सटर है आप, गोली खत्म हो गई, damn it, lol lol lol, ओ भाई बहुत था क्या गाइस, बहुत अच्छा FPS है, बहुत अच्छा, आप आराम से प्ले कर सकते हो। मैं व्यू डिस्टेंस दूर देख रहा हूँ तो FPS literally 100 तक है, तो आप परफॉर्मेंस मोड पे इस गेम को आराम से जाकर सकते हो GTX 750 Ti में। So guys now we are playing Forza Horizon 5 और जैसा देख सकते हो हमारे 50-60 FPS average आ रहे हैं। और मैं आपको सेटिंग दिखा देता हूँ तो आपको एक चीज़ जानकर हैरानी होगी, ये का ग्राफिक कार्ड इतना कैपेबल है कि ये Forza Horizon 5 को 1080p पे चला पा रहा है without resolution scaling and graphic low के साथ। जी हाँ, जो मैंने ग्राफिक सेट कर रखा है ये ग्राफिक इसके लिए बेस्ट है इस कार्ड के लिए, वेरी लो पे, एंड आपको आराम से 60 FPS achieve हो जाएगा, इवन प्लस 60 प्लस अचीव कर सकते हो अगर आप रेजोल्यूशन स्केलिंग ऑन करोगे तो। But let me show you that native resolution पे लो सेटिंग्स पे हमें कैसे एक्सपीरियंस रहता है। तो गाइस एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, आपको 60 FPS आराम से मिलेंगे। थोड़ा बहुत आपको शटर में देखने को मिलेगा क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ इस वजह से, बट अगर आप रिकॉर्डिंग नहीं करोगे बस खेलोगे, आपको आराम से बहुत ईजी आप खेल सकते हो 60 FPS पे। तो गाइस ये कार्ड ग्राफिक कार्ड बहुत अच्छा है और आप मैं आपको दिखाता हूँ रेजोल्यूशन स्केलिंग ऑन करने में FPS हमारे कितने बढ़ते हैं। अगर लेकिन आप ऑनलाइन कॉम्पिटिटिव रेस कर रहे हो तो फिर आप रेजोल्यूशन स्केलिंग ऑन करके करना, या फिर आप 720p पे खेलना और बहुत बहुत अच्छा चलेगा। So guys let me increase the resolution scaling. So चलते हैं यहाँ पे एंड इसको बढ़ाते हैं हम FSR को अल्ट्रा क्वालिटी करते हैं। Now let's see हमें FPS कितना देखने को बूस्ट मिलता है। And as you can see हमें सीधा 10 FPS मिला है बूस्ट, 66, now it's 66। पहले वो जा रहा था 50 में और अब जा रहा है 60-70। तो गाइस बहुत ह्यूज डिफरेंस मिला है और देख सकते हो कि गेम कुछ ज़्यादा ही स्मूथ हो गया पहले से। सो गाइस यही था Forza 5 and I am driving Aston Martin Vantage of course. तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, आप आराम से खेल सकते हो और हमारा GPU भी ज़्यादा ओवर हीट नहीं हो रहा, 61%, which is pretty good. और यहाँ पे दिखा रहा है 66 का एवरेज मिलते हुए इस गेम में। सो गाइज नेक्स्ट गेम हमने जो टेस्ट किया है वो है हमारा Far Cry 6 और जैसा देख सकते हो करंटली हम इसको खेल रहे हैं 720p resolution पे और FPS देखो यार, FPS 50 पे है। लिटरली ये गेम बहुत ज़्यादा हेवी गेम है, AAA title है, तो फिर भी ये 750 इसको काफ़ी अच्छा प्रेटी हैंडल कर ले रहा है। और मैं आपको सेटिंग्स दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर दिखाता हूँ थोड़ा गेम प्ले। तो सेटिंग्स में चलते हैं, ऑप्शंस में जाओगे, वीडियो में जाओगे, तो देखो 720p पे खेल रहे हैं हम, 1080 भी बहुत ज़्यादा लाइक करेगा, तो 1080 इसको ट्राई मत करना इस ग्राफिक कार्ड में। और ग्राफिक्स में मैंने लो कर रखा है, वेरी लो, जितना मिनिमम हो सकता है उतना कर रखा है ग्राफिक्स, ताकि हमें FPS ज़्यादा मिले, परफॉर्मेंस ज़्यादा मिले। और एक चीज़ और, हमने एडवांस सेटिंग में जाके FSR भी ऑन कर रखा है, जिसको अल्ट्रा क्वालिटी सेट कर रखा है। तो टोटल हमें मिल रहे हैं 50 और 45 के FPS के अराउंड, जो कि मेरे हिसाब से बहुत प्लेबल है। तो चलते हैं, आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ रेंडर वेंडर करके, like पूरी जगह पे कितने FPS drop हो सकते हैं और कितने FPS आ सकते हैं।
I think they're monitoring the airspace. Better stay grounded here.
So let's go. अभी बाद में मेरे को आता नहीं उड़ाने, ओके पता नहीं क्यों रॉकेट लॉन्चर मैंने छोड़ दिया।
We have a bogey in restricted airspace. Attention pilot, land now or you will be fired upon.
तो restricted air space sleep, अरे मेरे को जाना भाई, मेरे को सूट नहीं चाहिए। ओके शिफ्ट दबाने से शायद फायरिंग होता नहीं, स्पेस दबाने से फायरिंग होता है। तो देख सकते हो गाइस FPS हमारा 50 पे है ऑलमोस्ट, एंड थोड़ा थोड़ा डाउन हो के चलते हैं हम, ताकि आपको अच्छे से दिखे, रेंडर भी हो पाए। और पता नहीं क्यों Far Cry 6 में भी फॉग का पूरा ये है। Oh my god, we are flying too low. Helicopter को मैं गाड़ी की तरह चला रहा हूँ, देख रहे हो। और इस पर छोड़ दे भाई रॉकेट मत। ओ my God, मेरे को रॉकेट लॉन्चर नहीं मारा था एक्चुअली, बट कोई बात नहीं, लग गया। I will fire at you also. D D D D D. Rocket चलाने से हेलीकॉप्टर चलाना इस गेम में बहुत फन है यार, जो बोलो। और इस कार को देखते हैं, can we hit that car. और देख सकते हो गाइस FPS हमारा 50 ऑलमोस्ट एवरेज दे रहा है, तो बहुत सही है। I want to hit that car. मेरे को वो ब्लास्ट करना है। I love chaos, sorry भाई, फायर हो जाए यार। ओ my God, मेरा रॉकेट लॉन्चर खत्म हो गया क्या? I guess. और ये क्या, मशीन गन की आवाज़ ही नहीं आ रही फायर करने की। और फाइनली हमने उड़ा दिया उसको। ये हमें किसने मारा, किसकी हिम्मत हमें शूट करने की, देखते हैं भाई। ये है क्या? अच्छा यही है, ये सर जी मार रहे हैं। मैं तो इसको रॉकेट लॉन्चर कराऊंगा और ख़त्म। तो गाइस यही परफॉर्मेंस आपको मिलने वाली है 40, 45 और 50। 40 से 50 के बीच में आपको मिलने वाला है, मतलब हाई 40 ही मिलेगा आपको FPS, और कभी कभी 60 भी जा सकता है। तो इस सेटिंग पे 750 पे आप आराम से Far Cry 6 पूरा कंप्लीट कर सकते हो।
बात करते हैं Conclusion पे। तो अगर आप एक ग्राफिक कार्ड लेने का कंसिडर कर रहे हो तो आप ले सकते हो, but I will recommend you कि आप ये ग्राफिक कार्ड कभी न्यू मत लेना, वैसे यूज मार्केट में जाओ एंड 5000 से ऊपर ज़्यादा देने की ज़रूरत है नहीं इस ग्राफिक कार्ड पे।
एंड सेकेंड थिंग कि अगर आप एक ग्राफिक कार्ड ले रहे हो AAA titles के लिए, लाइक बड़े बड़े गेम्स के लिए, Far Cry 6 जो मैंने दिखाया था, तो प्लीज़ उसके लिए मत लो। ये ग्राफिक कार्ड आप ले सकते हो Valorant और CSGO जैसे लाइट्स गेम के लिए। Even I consider GTA 5, GTA 5 में भी अच्छी गेमिंग करवा देता है जैसा कि आपने देखा, तो बाकी इसके लिए सही है। बस यही थी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना जिनको इंटरेस्ट है ग्राफिक कार्ड्स के बारे में, और चैनल पर नए हो तो please hit that subscribe button. तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you so much for watching, bye bye, love you all, take care, bye bye.